Hii Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 8th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा सेकंड सेमेस्टर का चैप्टर चल रहा था, जिसका नाम है दोस्तों चैप्टर नंबर 13 chemical changes and chemical bond. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि जैसे कि हम लोग का सेकंड सेमेस्टर जो चल रहा था, सेकंड सेमेस्टर में हमने ऑलरेडी बहुत सारे चैप्टर कंप्लीट किए, तो हमारा चैप्टर नंबर 13 चल रहा था। लेकिन आप लोग को पता होगा, और अगर नहीं पता होगा तो जानकारी के लिए बता दूं कि हमने फर्स्ट सेमेस्टर के भी जो चैप्टर्स पुराने हैं उसको भी नए तरीके से अपलोड करना शुरू कर दिया है बोर्ड पे सिखा के, जिससे आप लोग को और बेटर वे में समझा। तो हम लोग का जस्ट चैप्टर नंबर जो एट, सॉरी चैप्टर नंबर 1 जो है 8th standard के साइंस की बात करें, उसको हम लोग ने री अपलोड किया हुआ है, आप देख सकते हो जाके अगर आपने नहीं देखा है। और आगे के जो चैप्टर्स होंगे सेकंड सेमेस्टर वाले, वो तो आपको अपने टाइम टेबल पे मिलते ही रहेंगे। जैसा कि आपको पता है मंडे एंड ट्यूसडे हमारा जो होता है वो साइंस के लेक्चर्स वीडियो अपलोड करने का टाइम टेबल है, तो उसके हिसाब से नए नए लेक्चर्स भी आपको मिलेंगे। लेकिन पुराने वाले भी नए तरीके से अपलोड हो रहे हैं, तो उसको भी देखना मत भूलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसेप्चुअल नॉलेज और हर चीज क्लियर हो जाएगा आप लोग का। तो चलिए पहले तो ये लेक्चर की शुरुआत करते हैं। लेक्चर नंबर 2 है, इसमें हमने अब तक क्या क्या कंप्लीट किया है वो आपको थोड़ा सा याद दिला देते हैं। तो हमारा जो चैप्टर है जिसका नाम है chemical changes and chemical bond. तो सबसे पहले हमने देखा था Chemical Changes लगभग दो टाइप के होते हैं, फिजिकल चेंज होता है, Chemical Change होता है। उसको टोटल डीप में हम लोग ने स्टडी किया था हमारे लेक्चर नंबर 1 में। इस पर्टिकुलर चैप्टर का नहीं देखा है तो जाके देख लो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड साथ ही में हमने स्टार्ट किया था कि क्या होता है Chemical Changes अलग अलग पैमाने पे, यानी कि सबसे पहले हमने देखा था कि नेचुरल तरीके से जो चेंजेस होते हैं केमिकल में, हमारे हर दिन एवरीडे लाइफ में हमने देखा था किस प्रकार Chemical Changes हो रहे हैं। तो हमने सबसे पहले देखा था कि नेचुरल तरीके से जो Chemical Changes हो रहे हैं वो किस प्रकार हो रहे थे। तो उसमें हमने देखा था रेस्पिरेशन का देखा था हमने, एंड साथ ही में हमने देखा था कि प्लांट्स के केस में फोटोसिंथेसिस कैसा होता है, ये भी एक तरीके के नेचुरल Chemical Changes है। तो ये हमने प्रीवियस ही लेक्चर्स में कवर किए थे। आज के लेक्चर में हम लोग कवर करने जा रहे हैं मैन मेड Chemical Changes, ठीक है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले टॉपिक का नाम यहाँ पे मैं लिख दूं, that is man made changes, ठीक है। यहाँ पे मैन मेड चेंजेस क्या होता है, we know that कि कोई भी चीज अगर इंसान की इच्छा से होती है, यानी कि हम इंसान खुद कर रहे हैं यहाँ पे, जैसे कि मैं यहाँ पे खुद कर रहा हूं, तो ये क्या है, मैन मेड है, नेचुरल नहीं है, अपने आप नहीं हो रहा है। अब फोटोसिंथेसिस का किसी भी इंसान का हाथ है क्या उसमें? नहीं, वो अपने आप करता है, प्लांट जो है अपने आप करता है, तो उसको हम लोग फोटोसिंथेसिस नेचुरल चेंजेस बोलते थे। लेकिन ये मैन मेड चेंजेस मतलब क्या होता है, कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं हमारे लाइफ में जो हम लोग जानबूझ के करते हैं ताकि इसके से हम लोग को कुछ हेल्प मिल सके या फिर कुछ फायदा पहुंच सके, इसके लिए हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले मैन मेड चेंजेस की, चेंजेस की कुछ चर्चा करेंगे कि हर दिन अपने लाइफ में हम लोग कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ Chemical Changes हम लोग देखते हैं, और ये जो Chemical Changes होता है वो हमें या तो फायदा पहुंचाता है या तो नुकसान पहुंचाता है, लेकिन ज्यादातर हम अपने फायदे के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, कोल्ड ड्रिंक हो गया, लेमन सोडा हो गया, ये सब छोटे छोटे एग्जाम्पल्स हैं। हर चीज में एक तरीके से रिएक्शन छुपा हुआ है जो कि हम लोग जानबूझ के करवाते हैं। तो आज हम लोग कुछ ऐसे रिएक्शंस के बारे में पढ़ेंगे जो हम लोग जानबूझ के करते हैं और इससे हम लोग फायदा भी पहुंच सकते हैं। तो सबसे पहला जो होता है वो होता है कंबशन ऑफ फ्यूल, ठीक है ना। फ्यूल का कंबशन किस प्रकार हो रहा है वो हम लोग देखेंगे, कंबशन ऑफ फ्यूल्स, ठीक है।
अब कंबशन ऑफ फ्यूल्स की अगर हम बात करें तो ये फ्यूल मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको पता है फ्यूल बहुत सारे टाइप के होते हैं। केरोसिन भी एक फ्यूल है, ठीक है, आपके घर में जो ऑयल आता है वो भी एक फ्यूल है। आपके घर में, अ, सीएनजी या फिर एल, सीएनजी तो होता नहीं है, एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो होता है जिससे आप सिलेंडर से खाना बनाते हो वो भी एक फ्यूल है। पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, पैराफिन्स, ये सब क्या एक तरीके से फ्यूल है। तो बहुत सारे तरीके के ऐसे फ्यूल्स हमें देखने मिलते हैं। तो फ्यूल्स का कुछ एग्जांपल बात करें, लकड़ा दैट इज वुड हो गया, ठीक है ना, और कोल, पेट्रोल, कुकिंग गैस, ये सब क्या है, हम लोग जानबूझ के इसको जलाते हैं। क्यों जलाते हैं दोस्तों? क्योंकि उसके बदले में हम लोग को क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है। वो एनर्जी या तो हीट एनर्जी के फॉर्म में मिलती है या तो हम लोग को कंबशन एनर्जी के फॉर्म में मिलती है, और इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग अपने फायदे के लिए। और ये जो भी कॉमन सब्सटेंस होते हैं दोस्तों, इसकी बात करें तो ये चीज से हमें क्या मिलता है, मेनली जो कॉमन सब्सटेंस ये सब फ्यूल के अंदर जो होता है, एक कॉमन एलिमेंट सबके अंदर प्रेजेंट होता है जो कि होता है कार्बन। आप कितनी भी चीजें की बात करो, लकड़ा ले लो, सीएनजी ले लो, पीएनजी ले लो, एलएनजी ले लो, या फिर आप पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, हर चीज में ना कार्बन जरूर होता है, ये आपको पता है। और क्यों होता है कार्बन? क्योंकि ये सभी चीज कार्बन से ही तो बने हैं दोस्तों। तो आपको ये चीज पता है कि कार्बन उसके अंदर होता है। तो एक छोटा सा रिएक्शन मैं आपको लिख के बताऊंगा जो कि आपको समझ में आएगा कि क्या इक्वेशन है। तो let's suppose if you are adding carbon, जैसे कि आपको मैंने बोला कि कार्बन हर चीज में प्रेजेंट है, तो अगर कार्बन हमारा जब जलेगा तो किसके हेल्प से जलेगा, ऑक्सीजन के हेल्प से जलेगा, बिकॉज हमें पता है कि बिना ऑक्सीजन का कोई भी चीज जल नहीं सकता। तो ऑक्सीजन के हेल्प से जलेगा, यानी कि कार्बन प्लस ऑक्सीजन हो जाएगा। एंड वी नो दैट कि कार्बन ऑक्सीजन जब रिएक्ट करते हैं तो क्या बन जाता है दोस्तों, वो बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बन जाएगा वो, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। और इसका अगर केमिकल रिएक्शन बात करें हम लोग, केमिकल सीआर लिख रहा हूं, केमिकल रिएक्शन, तो कार्बन के लिए सी, ऑक्सीजन O2, तो ये क्या बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड CO2 बन जाएगा। क्लियर है? तो ये हमारा वर्ड इक्वेशन है, ये हमारा केमिकल रिएक्शन या फिर केमिकल इक्वेशन आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ये चीज चला गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही कोई भी फ्यूल अगर कंबशन हो रहा है यानी कि जल रहा है in the presence of oxygen, तो वो बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, और वो क्या होता है, इरिवर्सिबल होता है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड से फिर से मैं कार्बन और ऑक्सीजन को सेपरेट नहीं कर पाऊंगा, ठीक है ना। आप देख लो, अगर जला के, एक मेरे पास लकड़ी है, लकड़ी को जला के मैं क्या करता हूँ, कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देता हूँ, गैस निकलेगा ना, धुआं निकलेगा, वो कार्बन डाइऑक्साइड ही तो है। तो कार्बन डाइऑक्साइड वो धुआं जो निकला उसको मैं वापस से लकड़ा और कार्बन बना सकता हूँ, या फिर मैं कार्बन और ऑक्सीजन बना सकता हूँ क्या नहीं। तो देयरफॉर ऐसे टाइप के जो रिएक्शंस होते हैं वो हम लोग जानबूझ के कर रहे हैं। इसके लिए क्या है, मैनमेड रिएक्शन है, हम लोग जानबूझ के कर रहे हैं क्योंकि हम लोग को क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। कार्बन डाइऑक्साइड यहां पे निकलता है, तो ये सब चीज क्या है, मैनमेड रिएक्शन है और इरिवर्सिबल है, यानी कि वापस से रिटर्न नहीं आ सकते। तो ये था हमारा सबसे पहला टाइप का मैनमेड केमिकल चेंजेस। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और यहां पे पढ़ेंगे, that is combustion of fuel, तो आपको समझ में आ गया। अब एक और है शाहबाद टाइल्स को कैसे हम लोग क्लीन करते हैं। शाहबाद टाइल्स आपको पता ही है कि हमारे घर में बहुत सारे टाइल्स लगे रहते हैं अलग अलग टाइप के, तो उसमें से एक टाइप होता है शाहबाद टाइल, ठीक है, वो मैं आपको लिख के बताता हूं, ठीक है। तो शाहबाद टाइल को क्लीन करना, ठीक है, सेकंड है ये शाहबाद टाइल्स क्लीनिंग, क्लीन कर रहे हैं हम लोग शाहबाद टाइल्स को विथ HCl। HCl मतलब क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के हेल्प से हम लोग क्या करने वाले हैं, इसको शाहबाद टाइल्स को क्लीन करने वाले हैं, ये हम लोग देखेंगे, ठीक है, ओके। हम्म, तो सबसे पहले यहां पे मैं आपको बताऊं शाहबाद टाइल्स में और एक तरीके से क्या होता है कि जो केमिकल कॉम्बिनेशन होता है शाहबाद टाइल्स की अगर हम लोग बात करें वो किससे बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। तो मतलब मेन एलिमेंट क्या है, कोई भी चीज, जैसे कि आपको पता है हमारा दांत के अंदर भी कैल्शियम कार्बोनेट होता है, हमारा आ, ये जो टाइल्स होते हैं हमारे घर के आसपास जो लगे होते हैं आपने देखा होगा, ये सब जो टाइल है वो बेसिक एलिमेंट जो होता है, जैसे हम लोग क्या कोई भी फ्यूल में बेसिक एलिमेंट कार्बन था, वैसे ही जितने भी टाइप के शाहबाद टाइल्स होते हैं उसमें बेसिक एलिमेंट होता है कैल्शियम कार्बोनेट, ये आपको ध्यान में रखना है। तो कैल्शियम कार्बोनेट क्या होता है, शाहबाद टाइल्स का बेसिक एलिमेंट है, और उसके साथ मैं क्या कर रहा हूं, अब HCl डाल रहा हूं मैं उसके ऊपर। क्यों डाल रहा हूं, क्योंकि मुझे क्लीन करना है। अगर कुछ भी उसके ऊपर दाग धब्बा लगा हुआ है तो जब भी मैं HCl से उसको यहां पे साफ करूंगा यानी कि क्लीन करूंगा तो इससे होगा क्या कि वो पूरा का पूरा शाहबाद टाइल्स जो है क्लीन हो जाएगा, चमकने लगेगा। तो हमें मतलब क्या करना पड़ रहा है कि कैल्शियम कार्बोनेट के ऊपर क्या लगाना पड़ रहा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड लगाना पड़ रहा है, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हम लोग क्या कर रहे हैं उसमें रिएक्ट कर रहे हैं। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जब भी हम लोग रिएक्ट कर रहे हैं तो उससे क्या मिल रहा है, यहाँ पे जब भी हम लोग रिएक्ट करेंगे तो हमें क्या मिलता है, एक अपर लेयर जो होता है, मतलब ऊपर का जो लेयर रहेगा, ऊपर का जो सतह रहेगा टाइल्स का, वो क्लीन हो जाएगा HCl से। क्यों क्लीन होगा, क्योंकि जो भी उसके ऊपर जमा हुआ रहेगा, क्या जमा रहेगा, कैल्शियम क्लोराइड करके एक यहाँ पे कंस्टिट्यूएंट कंपाउंड जो है वहां पे जमा हो जाता है, एंड साथ में कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाता है और पानी भी निकल जाता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि whenever we are reacting calcium carbonate with hydrochloric acid तो हमें क्या क्या मिल जाता है, एक तरीके से कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड यहां पे मिल जाएगा, साथ में हम लोग को मिल जाएगा उससे रिएक्ट करने के बाद कुछ सॉल्ट मिल जाते हैं, एंड वो सॉल्ट कैल्शियम क्लोराइड के फॉर्म में होते हैं। फिर हम लोग को कार्बन डाइऑक्साइड भी यहां से निकल जाता है गैस के तौर पे, क्योंकि जब भी HCl Shahabad tiles के ऊपर गिरेगा तो ये जो है इसके साथ रिएक्ट कर जाएगा और एक गैस भी निकल जाएगा जिसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड, एंड साथ में थोड़ा सा पानी जो है वो अलग से सेपरेट हो जाएगा। अब इसको केमिकल रिएक्शन के फॉर्म में लिखेंगे तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है यानी कि CaCO3 होता है कैल्शियम कार्बोनेट, उस पर हम लोग HCl जो होता है डाइल्यूट, डाइल्यूट मतलब पानी में मिला हुआ, डाइल्यूट क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि अगर ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड यूज करेंगे तो शाहबाद टाइल्स को तोड़ देगा, ठीक है ना। आपको पता है HCl जो होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, तो अगर हम लोग कॉन्सेंट्रेशन वाला स्ट्रांग वाला यूज करेंगे तो वो टूट जाएगा। तो इसके लिए हम लोग पानी में मिला हुआ डाइल्यूट यूज करते हैं, जिससे हम लोग कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट और HCl को जब साफ करने के लिए यूज करेंगे तो हमें मिल जाएगा कैल्शियम क्लोराइड यानी CaCl2 मिल जाएगा, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल जाएगा और साथ में पानी जो है निकल जाएगा। और ये जो रिएक्शन है ये हम जानबूझ के करवाते हैं ताकि हम लोग का जो ऊपर का लेयर होता है किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का, यानी कि हमारे टाइल्स का, शाहबाद टाइल्स का, वो क्लीन हो जाए। तो क्लीन होने से क्या हो जाएगा, चमकने लगेगा फिर से। तो ये हम जानबूझ के कर रहे हैं, इसी के लिए ये जो टाइप का रिएक्शन हो गया ये क्या हो गया, मैन मेड रिएक्शन हो गया। और भी ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन जो सिलेबस में है वही मैं बता रहा हूं आप लोग के लिए। ऐसे देखा जाए तो बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस हम जानबूझ के करवाते हैं ताकि हम लोग को कुछ ना कुछ फायदा पहुंच सके। क्लियर है? तो ये हो गया हमारा सेकंड रिएक्शन। वैसे ही एक और रिएक्शन हम आज देखेंगे, फिर हमारा आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे, ठीक है। <coughs> <coughs> ठीक है, तो नेक्स्ट रिएक्शन क्या है उसको भी स्टडी कर लेते हैं, फिर हम लोग आगे के पार्ट पे जाते हैं। फटाफट से पहले मैं रफ कर लूँ इसको, फिर हम लोग चलते हैं हमारे अगले टाइप के रिएक्शन की तरफ, जिसका नाम है सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर। अब हार्ड वाटर आपको पता है दोस्तों क्या होता है, खारा पानी। खारा पानी यानी कि जब बोरिंग का बोरवेल से पानी निकलता है तो उसमें कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ इंप्योरिटीज होती है, सॉल्ट कंटेंट प्रेजेंट होता है। तो आपका जो वाटर होता है, सॉफ्टनिंग ऑफ वाटर, सॉफ्टनिंग यानी पानी को साफ करना और सॉफ्ट बनाना, पीने लायक बनाना, दैट इज उसको बोलते हैं हम लोग सॉफ्टनिंग ऑफ वाटर। तो सॉफ्टनिंग ऑफ वाटर की हम बात करें अगर दोस्तों, तो पानी कभी खारा होता है। जब भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे प्यूरिफिकेशन प्लांट्स आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या फिर सिटी के लेवल पे लगे होते हैं, बहुत बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं। तो होता क्या है कि जो भी खारा पानी होता है, खारा पानी में ऐसा नहीं बोलूंगा कि पूरा का पूरा समंदर का पानी, ऐसा नहीं। खारा पानी मतलब आपके जमीन से निकला हुआ पानी या फिर कुछ ऐसा पानी जिसमें थोड़ा सा हार्डनेस है, यानी कि जो पानी होता है उसके अंदर सॉल्ट कंटेंट है, कुछ अलग मिनरल्स कंटेंट है जो कि हमारे लिए अच्छा नहीं होता है पीने लायक, तो उसको सॉफ्ट बनाना पड़ता है by reacting with some chemical, chemical reactions करके हम लोग को उसको सॉफ्ट बनाना होता है। तो वो कैसे बनाते हैं ये सभी चीज मैं आपको बताने वाला हूँ। ये आपके जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप साइंस पढ़ रहे हो उसके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन साथ में जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए ध्यान से देखिएगा। तो जितने भी ट्यूबवेल्स होते हैं, वेल्स होते हैं, ट्यूबवेल्स होते हैं, ये सभी सभी के पास क्या होता है, हार्ड वाटर। इसके लिए आपने नोटिस किया होगा कि आप जो सप्लाई का पानी आता है, एमआईडीसी का पानी जो आता है, फिल्टर का पानी जो होता है, पियोगे तो उसका टेस्ट मीठा मीठा लगता है, लेकिन आप वही ट्यूबवेल से निकला हुआ पानी आप पियो तो थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा, सॉल्टी जैसा लगेगा हल्का, क्यों, कड़क होता है वो, हार्ड वाटर होता है। तो वो जितने भी पानी होते हैं वो हार्ड वाटर होता है और उसका टेस्ट जो होता है ब्रैकिश होता है, यानी थोड़ा सा आपको सॉल्टी जैसा लगेगा। और साथ ही में कि जब भी आप कपड़े धोओगे, अगर आपने नोटिस किया होगा ये चीज़, आपके मम्मी लग जो होंगे आपके, उनसे पूछना कि जो हार्ड वाटर होता है यानी कि ट्यूबवेल वाला सब जो पानी होता है, उसमें आप जब साबुन या फिर सर्फ डालोगे उसके अंदर, तो उसके अंदर इतना लेदर नहीं निकलता, यानी झाग नहीं निकलता है। लेकिन वही अगर सप्लाई का पानी रहेगा उसमें थोड़ा सा भी सर्फ डालोगे आप, थोड़ा सा भी डिटर्जेंट डालोगे, तो क्या हो जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा लेदर क्रिएट होता है, यानी कि झाग निकलता है, जिससे कपड़े अच्छे से क्लीन होते हैं। इसके लिए आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा कि बहुत सारे जो महिलाएं होती है, जो हमारी मदर होती है, बहनें होती है, वो क्या करते हैं, वो लोग साफ पानी का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि सॉफ्ट वाटर। सॉफ्ट वाटर मतलब पीने लायक पानी का इस्तेमाल करते हैं ताकि कपड़े और अच्छे से धुल सके। ये सभी चीज आपको समझना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो उसमें कैसे हम लोग रिएक्ट कर सकते हैं, हार्ड वाटर को सॉफ्ट वाटर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो दो रिएक्शन यहाँ पे बताऊंगा, मतलब रिएक्शन तो एक ही है, लेकिन वर्ड इक्वेशन के फॉर्म में भी और केमिकल रिएक्शन के फॉर्म में भी आपको बताने वाला हूं, तो ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहली बात, जो हार्ड वाटर को हार्ड बनाता है वो कंस्टिट्यूएंट को क्या बोलते हैं हम लोग, कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट। यानी कि जो आपका शाहबाद टाइल्स में जो मेन एलिमेंट था वही होता है पानी के अंदर भी, और जिसके वजह से पानी जो है हार्ड बन जाता है। तो कैल्शियम कार्बोनेट होता है। तो अब उसमें हम लोग क्या डालते हैं दोस्तों, सोडियम कार्बोनेट डालते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट के अंदर हम डाल रहे हैं सोडियम कार्बोनेट, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग और थोड़ा प्रॉपर तरीके से लिख के दिखाता हूं। कैल्शियम कार्बोनेट था, पानी के अंदर, जिसके वजह से वो हार्ड हुआ। तो हमने क्या मिलाया उसमें, सोडियम कार्बोनेट, ठीक है ना, हमने क्या मिलाया, सोडियम कार्बोनेट उसके अंदर जब मिलाया तो वो दोनों क्या करेंगे, केमिकल रिएक्शन करेंगे। जानबूझ के हम करवा रहे हैं, मैनमेड रिएक्शन हो रहा है। तो जब उसमें मिलाया तो हम लोग को मिलेगा, उसमें क्या मिलेगा दोस्तों, कैल्शियम, सॉरी ये कार्बोनेट नहीं है, क्लोराइड है, बाय मिस्टेक हो गया, सॉरी दोस्तों, ठीक है, कैल्शियम क्लोराइड है जो आपके सी ए सी एल टू होता है, जो आपके इसमें रहता है, आ, आपके जो पानी होता है ना उसके अंदर पहले से ही प्रेजेंट होता है, जिसके वजह से पानी हार्ड बन जाता है, उसको कैल्शियम क्लोराइड बोलते हैं। और एक होता है सोडियम कार्बोनेट जो आप जानबूझ के मिला रहे हो, ठीक है ना। अब मिलाने के बाद क्या होगा दोस्तों, तो इसमें हम लोग को मिलेगा कैल्शियम, क्या मिल जाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट मिल जाएगा इसमें रिएक्शन होने के बाद, और साथ ही में कैल्शियम कार्बोनेट के बाद इसमें मिलेगा सोडियम क्लोराइड, ठीक है, सोडियम क्लोराइड यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये उसका वर्ड इक्वेशन है, मतलब जब भी उस पानी को, हार्ड वाटर को हम रिएक्ट करते हैं किसके साथ, क्या डालते हैं उसमें पानी के अंदर, सोडियम कार्बोनेट। तो हार्ड वाटर के अंदर मेन प्रेजेंट होता है कैल्शियम कार्ब, कैल्शियम क्लोराइड जो उसको हार्ड बनाता है, तो वो और सोडियम कार्बोनेट जो हमने डाला हुआ ये दोनों आपस में रिएक्शन कर लेंगे। एंड रिएक्शन करने के बाद क्या बनाएंगे, कैल्शियम कार्बोनेट बना देंगे और सोडियम क्लोराइड बना देंगे। अब इसका केमिकल रिएक्शन लिख के दिखाता हूँ। केमिकल रिएक्शन क्या होगा, कैल्शियम क्लोराइड को हम लोग लिखते हैं सी ए सी एल टू, वही हम लोग प्लस कर रहे हैं सोडियम कार्बोनेट के साथ, यानी कि N A C O three, जिसको हम लोग बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट। Na2 भी लिख सकते हैं हम लोग, Na2CO3 भी लिख सकते हैं, तो ये याद रखना, ठीक है। अब यहाँ पे Na2CO3 जो है आपस में जब रिएक्ट करेंगे तो ये बनाएगा कैल्शियम कार्बोनेट, और इसको हम लोग बोलते हैं CaCO3, ठीक है, CaCO3, यानी कि जो कैल्शियम था उसके कार्बोनेट को ले लेगा अपने पास, तो कैल्शियम और कार्बोनेट आपस में जुड़ जाएंगे, और ये जो Na2 था और ये Cl2 था, ये मिलके क्या बना देंगे, दो मॉलिक्यूल ऑफ सोडियम क्लोराइड बना देंगे, NaCl बना देंगे, जो कि आपका नमक होता है। तो आपने इनडायरेक्टली क्या किया, यहाँ पे रिएक्शन समझो, देखो क्या बता रहा हूं मैं, यहाँ पे क्या किया कि आपने हार्ड वाटर को सॉफ्ट वाटर में कन्वर्ट करने के लिए उसमें डाल दिया सोडियम कार्बोनेट। तो सोडियम कार्बोनेट जैसे ही डालेगा तो सोडियम ने Cl को अपने साथ ले लिया और सॉल्ट बना दिया, नमक बना दिया, और Ca ने CO3 को अपने साथ ले लिया, तो कैल्शियम कैल्शियम क्लोर कार्बोनेट अलग हो गया, NaCl अलग हो गया, और जो बच जाएगा वो आपका रहेगा प्योर पानी, यानी कि सॉफ्ट वाटर, जिसका आप इस्तेमाल पीने के लिए भी कर सकते हो और कपड़े धोने के लिए तो सबसे बेस्ट तरीका है उसका यूज करके, जिससे एकदम मस्त वाला झाग बनता है, जिससे आपके कपड़े जो है बहुत अच्छे से क्लीन हो सकते हैं। क्लियर दोस्तों? तो यही था हमारा टॉपिक आज के लिए, जो कि आप लोग को बहुत अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की, एंड पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज जो है बहुत ही प्रॉपर तरीके से समझ में आई होगी अब तक जो भी हमने पढ़ा है। तो बेसिकली आज जो था सिर्फ मैनमेड चेंजेस के बारे में था। इसके पहले वाला लेक्चर, लेक्चर नंबर 1 जो था उसमें हमने नेचुरल चेंजेस एंड कुछ important physical and chemical changes के बारे में पढ़ा था। तो पूरी उम्मीद करता हूं कि अब तक हमने जितना पढ़ा है इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर वो आपको क्लियर हो गया होगा। आगे आने वाले लेक्चर्स में हम बात करेंगे Chemical Bond के बारे में। Chemical Changes यहां पे खत्म हुआ, तो दूसरा जो टॉपिक है Chemical Bond, उसका हम लोग चर्चा करेंगे लेक्चर 3 में, जिसमें आपको बताएंगे कौन से दो टाइप के बॉन्ड होते हैं। एक होता है आपका आयोनिक बॉन्ड, दूसरा होता है कोवेलेंट बॉन्ड। ये कैसे फॉर्मेशन होता है पूरा प्रॉपर डायग्राम के साथ बताएंगे, बहुत अच्छे से समझेगा। तो इंतजार करना है बस हमारे अगले लेक्चर का इस पर्टिकुलर चैप्टर में, तो फटाफट से इंतजार कीजिए। एंड ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा और अपने राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया दोस्तों, चैप्टर समझ में आ रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ।
एंड अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.